नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BASIC ELECTRICAL में। और मैं आज आपको बताने वाला हूं दोस्तों PLC PROGRAMMING के बारे में। तो दोस्तों PLC में जो प्रोग्राम करते हैं उसके लिए हमें किसी सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है। तो आज हम सीमेंस का जो टीआईए पोर्टल होता है वी बारह, उसमें हम एक प्रोग्राम, बेसिक प्रोग्राम बनाएंगे कि इसमें हम एड्रेसिंग कैसे लेते हैं या इनपुट आउटपुट कैसे लेंगे, उसका प्रोग्राम हम कैसे बनाएंगे। तो यहाँ हमारे पास सॉफ्टवेयर है दोस्तों टीआई पोर्टल वी बारह, उसको हमने ओपन किया और उसमें हम PLC एक प्रोग्राम बनाकर देखेंगे दोस्तों। इसमें हम स्टेप वाइज स्टेप देखेंगे दोस्तों। ये हमारे PLC PROGRAMMING का फर्स्ट वीडियो है, तो आप सभी वीडियो देखेंगे तो आप PLC PROGRAMMING करना सीख जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर है, तो आप क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट, जो आपको नया प्रोजेक्ट बनाना है तो क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट करेंगे। उसका अगर कोई नाम लिखना है तो आप यहाँ नाम लिख सकते हैं। मैं यहाँ डेमो लिखूँगा दोस्तों, और हम इसके बाद क्रिएट पर क्लिक करेंगे। ये दोस्तों न्यू प्रोजेक्ट ओपन हो रहा है, इसमें थोड़ा टाइम है, ये ओपन होने में है दोस्तों। तो दोस्तों ये आपके सामने न्यू स्क्रीन है, तो इस पर आप देख सकते हैं स्टार्ट, उसके अंदर कॉन्फ़िगर है डिवाइस, राइट PLC प्रोग्राम। तो फर्स्ट हम करेंगे एक डिवाइस कॉन्फ़िगर करेंगे, या किस डिवाइस में हम प्रोग्रामिंग कर रहे हैं। जो भी सीमेंस की जो हमने सॉफ्टवेयर ले रखा है, तो सीमेंस की कौन सी PLC है तो वो ऐड यहाँ करेंगे, ऐड न्यू डिवाइस। हमें एक डिवाइस ऐड करनी है दोस्तों, कौन सी PLC है या कौन सा सॉफ्टवेयर है तो हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। PLC हमारे यहाँ जो भी है वो हम सेलेक्ट करेंगे। फिर उसमें यहाँ सेलेक्ट करेंगे दोस्तों CPU। CPU में हम यहाँ जो भी मॉडल हमारे पास होगा तो वो हम सेलेक्ट करेंगे। यहाँ हमारे पास PLC नहीं है, केवल हम प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं। तो मैं यहाँ दोस्तों ये जो ऑप्शन आपको दिख रहा है स्क्रीन पर CPU three one four C two D P, ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करूँगा और इसमें जो सेकंड वाला है वो मैं इसमें सेलेक्ट करूँगा। तो दोस्तों इधर आप देख सकते हैं, इस पर जैसे ही, ए, मैं सेलेक्ट करूँगा तो इसे जैसे ही मैं सेलेक्ट करूँगा दोस्तों इधर वर्जन 3.3 आ जाएगा और ऑर्डर नंबर आ जाएगा दोस्तों। तो मैं इसे डबल क्लिक करूँगा तो ये ओपन हो जाएगा, या फिर मैं नीचे जाके इसे ऐड भी कर सकता हूँ दोस्तों, या आप ऐड कर सकते हैं और इसे ओपन कर लीजिए दोस्तों। इसमें थोड़ा टाइम लगता है दोस्तों, तो वेट करिए।
मैं इसे फॉरवर्ड करके बताऊंगा दोस्तों आपको, स्किप करके, ताकि आपका टाइम ज़्यादा ना लगे और वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो। तो देखिए दोस्तों, ये ओपन हो गया है। जो हमने प्रोजेक्ट लिया था डेमो और PLC जो हमने सेलेक्ट की थी उसमें ये सेलेक्ट हो गया दोस्तों। अब आपके लेफ्ट हैंड साइड में दोस्तों आपको कई सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कर्सर है प्रोग्राम ब्लॉक। प्रोग्राम ब्लॉक को आप ओपन कर सकते हैं और इसमें जो मेन ओ बी वन लिखा है उसे आप ओपन कर लीजिए दोस्तों। ये भी ओपन हो रहा है, ये ओपन हो चुका है दोस्तों। या हम लेडर डायग्राम की सहायता से या हम प्रोग्राम बनाएंगे दोस्तों। यहाँ हम एन ओ एन सी और एक कोयल की सहायता से हम एक छोटा प्रोग्राम बनाएंगे। तो फर्स्ट हमने एन ओ लिया जिसे हम स्टार्ट में यूज़ करेंगे, एन सी लिया उसे हम स्टॉप में यूज़ करेंगे, और ये हमने आउटपुट के लिए ली दोस्तों एक कोयल। और कोयल को होल्ड कराने के लिए हम दोस्तों जो स्टार्ट है उसके लेचिंग में ले लेंगे एक और एन ओ, और दोस्तों इसे हम यहाँ कनेक्ट कर देंगे। और दोस्तों अब यहाँ हम एड्रेस डालेंगे, इनपुट है फर्स्ट इनपुट तो उसके लिए हम डालेंगे I zero point zero, second है तो उसके लिए क्या डालेंगे I zero point one, third है तो आई ज़ीरो पॉइंट टू, इसी प्रकार डालेंगे दोस्तों। और जबकि आउटपुट है, देखो सेकंड इनपुट पे हमने आई ज़ीरो पॉइंट वन डाल दिया। अब जो आउटपुट है उसमें हम डालेंगे क्यू ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो, और ज़्यादा आउटपुट है तो Q zero point one, Q zero point two. तो दोस्तों इस प्रकार से हम इसमें एड्रेस डालेंगे। और यहाँ हमने किसका कोयल का एनओ लिया है दोस्तों, तो हम क्यू ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो डालेंगे ताकि हमारी कोयल होल्ड हो सके और जो हमारी सप्लाई है दोस्तों पुश बटन छोड़ने के बाद भी ऑन रहे। ऑफ उसी कंडीशन में होगी दोस्तों जब हम स्टॉप पुश बटन प्रेस करेंगे दोस्तों। तो ये हमारा प्रोग्राम कंप्लीट है दोस्तों। अब ऊपर ऑप्शन देख सकते हैं आप विंडोज़ के पास कंपाइल का, वहाँ से हम इसे पहले कंपाइल कराएंगे दोस्तों। तो दोस्तों ये कंपाइल हो चुका है। अब इसके बाद हम इसे सिमुलेट करेंगे। तो आप लेफ्ट हैंड साइड में कहीं भी क्लिक करके प्रोग्राम ब्लॉक पर क्लिक कीजिए तो आपके पास ऊपर ऑप्शन आएगा सिमुलेशन का, ये देख सकते हैं स्टार्ट सिमुलेशन। तो इस पर हम क्लिक करेंगे और सिमुलेशन स्टार्ट करेंगे दोस्तों। तो ये स्क्रीन ओपन हुई है सिमुलेशन की। अभी इसे डाउनलोड करना बाकी है दोस्तों। तो आपके सामने एक और स्क्रीन ओपन होगी अभी, आप वेट कीजिए, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। मैंने यहाँ आपको स्किप करके बताया दोस्तों। ये आपके सामने स्क्रीन ओपन हो गई है दोस्तों। नीचे जो स्क्रीन ओपन हुई है दोस्तों, अब उस पर क्लिक करेंगे हम।
ये देखिए दोस्तों, तो ये आपके पास डाउनलोड करना है। तो हम इसमें क्या सेलेक्ट करेंगे दोस्तों, इंटरफेस में एम पी आई और नीचे पी एल सी सिम सिमुलेशन करना है हमने और लोड कर देना है दोस्तों। तो ये लोड किया हमने, ये लोड हो रहा है दोस्तों। अगेन इसे लोड कर दीजिए, यहाँ से वापस लोड कर दिया हमने, ये लोड हो गया दोस्तों। अब हम इस प्रोग्राम को रन करा के देखेंगे सिमुलेशन की, क्योंकि यहाँ हमारे पास हार्डवेयर नहीं है, कंप्यूटर में सिमुलेट कराएंगे। तो हम सॉफ्टवेयर की सहायता से S seven P L SIM की सहायता से हम इसे सिमुलेट कराएंगे। तो दोस्तों ये आप डिस्प्ले देख रहे हैं स्क्रीन पर, तो इस पर आपको पहले ही ये इनपुट आउटपुट दिया हुआ है, मैं हटा के वापस इंसर्ट करना बता देता हूँ। इंसर्ट पर क्लिक करेंगे और हमें यहाँ से इनपुट वेरिएबल लेना है, तो ये आ गया। आउटपुट में क्या दे रखा है, आउटपुट वेरिएबल लेना है, वो आ गया। तो दोस्तों इनपुट में हमने जीरो पर दिया था start, I zero point zero start दिया था हमने, वन दिया था I zero point one stop, और आउटपुट में जो क्यू ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो दिया था वो दिया था हमने ऑन का, मान लो या इंडिकेशन कोयल दी थी। तो दोस्तों जैसे ही हमने स्टार्ट ऑन किया, यहाँ आउटपुट में सप्लाई आ गई, देख सकते हैं आप। और जैसे स्टॉप करेंगे तो जो ज़ीरो है वो ऑफ हो जाएगा, देखिए आगे सप्लाई नहीं आ रही है। और वापस जैसे हम स्टॉप को हटाएंगे तो आगे सप्लाई आएगी। ये स्टॉप हटाया वैसे ही, या स्टार्ट हम रखेंगे और स्टॉप को हटा देंगे, सप्लाई आगे ऑन है। स्टॉप पुश बटन को जैसे ही प्रेस करेंगे तो सप्लाई ऑफ हो जाएगी। तो दोस्तों आप इसे सेव करना चाहते हैं सेव कर सकते हैं, और नहीं करना चाहते हैं तो इसे आप कैंसिल कर दीजिए। दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है और आप इसी प्रकार से आप PLC के बारे में और भी वीडियो देखना चाहते हैं, इसके बारे में आगे और सीखना चाहते हैं, तो इसे लाइक शेयर फॉलो और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। जिस भी प्लेटफॉर्म पर आप ये वीडियो देख रहे हैं दोस्तों, आप इसे लाइक शेयर फॉलो और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि मैं इसी प्रकार के और भी वीडियो आपके लिए बना सकूँ। धन्यवाद दोस्तों।